हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपके introduction to nath panth का सेकंड पार्ट है, जिसमें आपको 30 MCQs क्वेश्चन बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि इसी तरह का वीडियो भी अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और टोटल मैं आपको लगभग 250 तक MCQs बताऊंगा। Daily to daily 30 MCQs question आपका अपलोड होगा। एग्जाम से 2 दिन पहले आपका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का आंसर की अपलोड हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि अगर इसमें कोई भी आंसर आपको गलत लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, ठीक है, फिर मैं उसको आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, धर्म अपने सामान्यतम नैतिक अर्थ में व्यक्त करता है। ए है आपका ऑप्शन वैदिक कर्मकांड, बी है सदाचार, सी है वर्ण आश्रम धर्म और डी है दीवानी और आपराधिक नियम। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन DDU यूनिवर्सिटी में पिछले बार पूछा गया था और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बी सदाचार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32 है, अहिंसा परमो धर्म यह कथन पाया जाता है। तो ए है जैन धर्म ग्रंथों में, बी बौद्ध धर्म ग्रंथों में, सी महाभारत में और डी है वेदों में। तो फ्रेंड्स आपका जो सही ऑप्शन है यहाँ पर वो है सी महाभारत में। फ्रेंड्स आपको बता दें ये भी क्वेश्चन जो है DDU यूनिवर्सिटी में पिछले बार पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 33 है, भगवत गीता मुख्यतः संबंधित है। तो ए कर्मयोग, बी ज्ञान योग, सी भक्ति योग, डी उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 34 है, वेद नैतिक सिद्धांत को पहचानने वाले ग्रंथ हैं जो उनकी ए देवी देवताओं की प्रार्थना में व्यक्त होता है, बी गृहस्थ के लिए धार्मिक कृत्य की व्यवस्था में व्यक्त है, सी यज्ञादि व्यवस्था में व्यक्त है और डी ऋत की मान्यता में व्यक्त है। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, यज्ञादि व्यवस्था में व्यक्त है। फ्रेंड्स आपको बता दें ये भी क्वेश्चन आपका पिछले बार पूछा गया था और 33 भी। इसी तरह लगभग आपका 42 तक का क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 35 है, विशेष धर्म का निर्धारण ए केवल वर्ण से होता है, बी केवल आश्रम से होता है, सी वर्ण आश्रम से होता है और डी है धर्म। तो फ्रेंड्स यहां पर जो सही ऑप्शन है वह है आपका ए केवल वर्ण से होता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर आपका 36 है, साधारण धर्म है ए विशिष्ट जन के लिए है, बी सन्यासियों के लिए है, सी ब्राह्मण वर्ग के लिए है और डी जो है सभी के लिए है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका डी सभी के लिए। साधारण धर्म जो है सभी के लिए, डी वाला ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, गोरखनाथ के अनुसार ए विश्व सत्य है, बी विश्व असत्य है, सी विश्व सत्य और मिथ्या दोनों है, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी विश्व असत्य है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 38 है, परम पुरुषार्थ ए धर्म है, बी अर्थ है, सी काम है, डी मोक्ष है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका डी मोक्ष। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39 है, नाथ योग में शांभवी एक ए आसन है, बी प्राणायाम है, सी मुद्रा है, डी बंध है। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, मुद्रा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 4 है, योग का अर्थ होता है ए मिलन, बी जोड़, सी तप और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका ए मिलन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 41, अष्टांग योग में अहिंसा है, ए तप, बी नियम, सी यम, डी संतोष। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका सी यम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, पतंजलि योग में संतोष है, ए नियम, बी यम, सी आसन, डी प्राणायाम। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ए नियम। पतंजलि योग में संतोष है नियम। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे जिसका सिद्धांत था। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है, देखिए चार ऑप्शन है, ए नाथों का, बी जैनों का, देखिए थोड़ा सा ऑप्शन इधर उधर हो गया है, ठीक है, तो ए होगा नाथों का, बी है सिद्धों का, सी है जैनों का और डी है मुस्लिमों का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका ए नाथों का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, कुंडलिनी प्रवेश, षष्ठ चक्र भेदन आदि किसकी साधना के मुख्य अंग थे? तो ए नाथों की, बी वैष्णवों की, बी जैनों की और डी है संतों की। तो थोड़ा सा फिर सीक्वेंस इधर उधर हो गया फ्रेंड्स, आप देख लीजिएगा थोड़ा सा। तो यहाँ पर ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, नाथों की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 45 है, संधा भाषा या उलटबासी शैली का प्रयोग नाथों ने भी किया है, यह कथन है। तो ए है आपका सत्य, बी है असत्य और सी है आपका आंशिक सत्य और डी है आंशिक असत्य। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए सत्य। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 है, नाथों ने अपने मत का प्रचार किस दिशा में किया? ए पश्चिमोत्तर, बी दक्षिण भाग, बी उत्तर, डी पूर्वोत्तर भा, भाग में। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका पश्चिमोत्तर, ए वाला ऑप्शन सही है। सबसे ज्यादा इन्होंने प्रचार प्रसार राजस्थान वगैरह में किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, गोरक्ष सिद्धांत संग्रह किस संप्रदाय की पुस्तक है? तो यहाँ पर ए है सिद्ध संप्रदाय, आपका बी है नाथ संप्रदाय, सी है हरिदासी संप्रदाय और डी है भानो संप्रदाय। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका बी नाथ संप्रदाय। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 48 है, नागार्जुन, चपटनाथ, जलंधरनाथ को किस पुस्तक ने किस पुस्तक के अंतर्गत सीधों में गिना गया? तो यहाँ पर ए है गोरक्ष सिद्धांत, बी है राम रक्षा स्रोत और सी है आपका चरक संहिता और डी है गोरखबानी। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन फ्रेंड्स वो है आपका ए गोरक्ष सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 49, किन्हें नाथ और सिद्ध दोनों में गिना जाता है? तो ए जड़ भरत, बी पुष्प भगत और आपका डी दूसरे नंबर पर हो गया है, और ए है नागार्जुन और सी है भीमनाथ। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए नागार्जुन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 50 है, किस साहित्यकार ने योगी मत्स्येंद्रनाथ व गोरखनाथ को भी सीधों में स्थान दिया है? तो ए हजारी प्रसाद, बी रामचंद्र शुक्ल, सी राहुल संस्कृत्यायन और डी है रामकुमार वर्मा। तो यहाँ पर ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 है, नाथपंथी योगी किसे कट्टर विरोधी थे? किसके कट्टर विरोधी थे? नाथपंथी योगी किसके कट्टर विरोधी थे? तो ए नारी योग, बी कर्मकांड, सी सांसारिक जीवन, डी आनंदमय जीवन। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका ए नारी योग, ठीक है। नाथपंथी जो थे नारी विरोधी थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, कनफटा योगी किसे कहा जाता है? तो ए सीधों को, बी सी जैन को और डी है नाथों को, डी है वैष्णव को। तो फ्रेंड्स बी वाला ऑप्शन आपका सही है, नाथों को। फ्रेंड्स आपको बता दूं कि वो अपने कानों में कुंडल पहना करते थे जिससे उनके कान जो है फट जाया करते थे, तो इसलिए उनको कनफटे योगी कहा जाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, नाथ पंथ के अनेकों नाम जैसे योग संप्रदाय, अवधूत मत, सिद्ध मार्ग आदि किसने गिनाए हैं? A Ramkumar Verma, B Hazari Prasad, C Ram Swaroop Chaturvedi और डी रामचंद्र शुक्ल। तो यहां पर बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, हजारी प्रसाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, नाथ संप्रदाय में गिने, अ, किसे आदिनाथ कहा जाता है? नाथ संप्रदाय में किसे आदिनाथ कहा जाता है? ए मत्स्येंद्रनाथ, सी जालंधरनाथ और बी भीमनाथ और डी गोरखनाथ। तो यहां पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, जालंधर नाथ। ठीक है, सी वाला ऑप्शन सही है, जालंधर नाथ। अगला क्वेश्चन है, इन्हीं के नाम पे जालंधर शहर बसा हुआ है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 55 है, किंवदंती के अनुसार किसके नाम पर पंजाब में जालंधर शहर बसाया गया? तो देखिए फ्रेंड्स आ ही गया, ए गोरखनाथ, बी आदिनाथ जिनको हम जालंधर नाथ बोलते हैं, ठीक है, सी है भीमनाथ और डी नागार्जुन। तो यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, आदिनाथ यानी जिसे हम जालंधर नाथ भी कहते हैं, और इन्हीं के नाम पर जालंधर शहर और प-, जिसे पंजाब में जो है जालंधर शहर है वो बसाया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, गोरख संप्रदाय में बालक नाथ या बाल योगी किसे कहा गया? तो ए है विष्णु शर्मा को, सी जालंधर नाथ, बी गोरखनाथ और डी भैरवानंद। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका सी जालंधर नाथ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57 है, किस ग्रंथ में बालकनाथ, अ, बालनाथ का टीला शब्द का उल्लेख मिलता है? किस ग्रंथ में बालनाथ का टीला शब्द का उल्लेख मिलता है? तो ए है पंचवटी, बी सी है आपका पद्मावत और बी है मृगावती और डी है आपका अखरावट। तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है आपका सी पद्मावत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, बालकनाथ का टीला इस समय कहां स्थित है? तो A Bihar, C Orissa, B Assam, D Punjab. तो यहां पर डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, पंजाब। बालनाथ का टीला जो है इस समय पंजाब में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आपका 59 है, योगी मत्स्येंद्रनाथ का वास्तविक नाम क्या था? A Bandhu Sharma, C Vishnu Sharma, B Vigrah Sharma और डी राम शर्मा। तो यहां पर सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, विष्णु शर्मा। मत्स्येंद्रनाथ का नाम जो है वास्तविक नाम विष्णु शर्मा है, ठीक है, और ये जाति के मछुआरे थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 60 है, योगी मत्स्येंद्रनाथ किसके गुरु के रूप में विश्वविख्यात हैं? तो A Nagarjuna, C Gorakhnath, B Jadabharat और डी जालंधरनाथ। तो फ्रेंड्स आपका जो सही ऑप्शन है वह है सी गोरखनाथ के गुरु हैं, ठीक है।
और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि मत्स्येंद्रनाथ और गोरखनाथ को नाथ पंथ का प्रवर्तक माना जाता है, ठीक है। और लेकिन मूल रूप से अगर कहें तो गोरखनाथ जी को जो है नाथ पंथ का प्रवर्तक माना जाता है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगले वीडियो में फिर और कुछ नए क्वेश्चन। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.